Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं डायरेक्शन और डिस्टेंस का Part - 3। अगर आपने अभी तक Part - 1 और Part - 2 नहीं देखा है तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा। उसमें मैंने आप लोगों के साथ कुछ बेसिक चीज़ें डिस्कस की हैं, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट बताया है। उसके बाद मैंने आप लोगों को ट्रिक्स के साथ क्वेश्चन सॉल्व करना सिखाया है। उसमें क्लॉकवाइज पढ़ा है हमने, एंटी क्लॉकवाइज पढ़ा है, लेफ्ट पढ़ा है, राइट पढ़ा है, किलोमीटर्स वाले पढ़े हैं और डिग्रीज वाले पढ़े हैं। ठीक है, इन सभी को मैंने ट्रिक्स के साथ सॉल्व करना बताया है। आज हम पढ़ने वाले Part - 3, जिसमें हम पढ़ेंगे शैडो वाले क्वेश्चन। शैडो मतलब क्या होता है? परछाई। इसके लिए आप लोगों को कुछ चीज़ें जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिसको जानने के बाद मैं आप लोगों को एक ऐसा कॉन्सेप्ट सिखाऊंगी जिसको अगर आपने ध्यान रख लिया तो आप इन सारे क्वेश्चंस को चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, देखते ही क्वेश्चन का आंसर निकल जाता है। तो चलिए कुछ बातें को हम डिस्कशन कर लेते हैं जिससे कि हमें क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी हो। शैडो, शैडो मतलब पता है आप सभी को कि परछाई होती है, ठीक है, छाया होती है। अब शैडो या तो बनेगी मॉर्निंग में या तो बनेगी इवनिंग में। ठीक है, मॉर्निंग को कहा जाता है सनराइज़ और इवनिंग को कहा जाता है सनसेट। जहाँ पे भी ये वर्ड दिख गए मतलब आप समझ लेना, इवनिंग दिख गया मतलब सनसेट और मॉर्निंग दिख गया मतलब सनराइज़। ठीक है, दोनों का मतलब एक ही है, मॉर्निंग और सनराइज़ का मतलब एक है, इवनिंग और सनसेट का मतलब एक है। ठीक है, अब कभी भी 12 पीएम पे हमारी शैडो नहीं बनती। क्यों नहीं बनती? क्योंकि इस समय सन की रेज जो है वर्टिकली कहाँ पे पड़ जाती है? ज़मीन पे पड़ती है। तो इस समय किसी की भी शैडो नहीं बनती। ठीक है, या तो बनेगी मॉर्निंग पे या तो बनेगी इवनिंग में। अब हमें पता कैसे चलेगा कि ये जो क्वेश्चन है वो क्या मॉर्निंग का क्वेश्चन है कि ये कौन सा क्वेश्चन शैडो का क्वेश्चन है कि सॉल्व करने वाला क्वेश्चन है? क्योंकि क्वेश्चन का फ्रेम हमेशा सेम रहता है। तो इसमें आप लोगों को क्वेश्चन के स्टार्टिंग पे ही लिख दिया रहेगा इन अ मॉर्निंग या फिर इन अ इवनिंग या फिर एट सनराइज या फिर एट सनसेट। ठीक है, ये आप लोगों को लिखा हुआ दिख जाएगा। जहाँ पे ये चारों वर्ड दिख गए, चारों में से कोई सा भी एक वर्ड दिख गया मतलब आप समझ जाना ये किसका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है शैडो का, परछाई का। ठीक है, तो चलिए, या तो एक सुबह लिखा रहेगा या तो एक शाम लिखा रहेगा या तो सूर्योदय पर या तो सूर्यास्त पर। ठीक है, ये लिखा हुआ रहेगा, इससे हम हमें पता चल जाएगा। अब मैं बात कर देती हूँ आप लोग का जो मेन कॉन्सेप्ट रहता है उसका। अब हम बात करेंगे मॉर्निंग और इवनिंग, दो चीज़ें रहेंगी।
मॉर्निंग में क्या होगा, ये डायरेक्शन आप लोगों को पता है, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। सनराइज़ कहाँ से होता है, ईस्ट से, ठीक है। तो इसकी किरणें किधर जाएंगी, इस साइड जाएंगी। तो यहाँ पे कोई बंदा खड़ा हुआ है, यहाँ पे उसकी क्या बन जाएगी, परछाई बन जाएगी। ये क्या है, हमारा सूर्य है, यहाँ से उसकी किरण निकली, यहाँ कोई बंदा खड़ा हुआ है, ये बन गई उसकी परछाई, ठीक है। अब ये पता है जब ये ईस्ट है तो ये क्या हो जाएगा मेरा नॉर्थ, और ये क्या हो जाएगा मेरा साउथ, ठीक है। नॉर्थ और साउथ हमेशा ऐसा ही रहेगा, ये ईस्ट है तो इधर वेस्ट, और ये नॉर्थ और साउथ, ठीक है, नॉर्थ और साउथ बन गया। अभी क्या होगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे जब कोई बंदा है, इसकी परछाई यहाँ बन रही है, नॉर्थ है और ये साउथ है, ये इसका कौन सा साइड हो गया, लेफ्ट हुआ कि राइट हुआ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या होगा, लेफ्ट साइड हो जाएगा। आप अपने आप को रख के यहाँ पे देखिएगा कि ये आपका कौन सा साइड है, लेफ्ट साइड है, ठीक है। और अगर ये लेफ्ट साइड है तो ये क्या हो जाएगा, राइट साइड हो जाएगा। अभी तो इसका फेस इस तरफ है, मुझे पता है क्या कि वो इस तरफ फेस करके खड़ा है कि इस तरफ फेस करके खड़ा हो सकता है उसका फेस इधर हो, साउथ की तरफ हो। अभी तो ये नॉर्थ की तरफ है तो इसका ये क्या आ गया, नॉर्थ लेफ्ट साइड। पर अगर इसका फेस इधर रहेगा तो ये क्या हो जाएगा उसका राइट साइड, ठीक है। इतनी बातें क्लियर हुई। अब वैसे ही इवनिंग पे क्या हो जाता है, इवनिंग पे सनसेट किधर से होगा, ये नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, वेस्ट से होगा सनसेट। तो यहाँ पे मान लो ये सूरज है, इधर से इसकी किरणें निकली, यहाँ पे कोई बंदा खड़ा हुआ है, इधर उसकी परछाई बन गई, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ। वैसे ही ये क्या हो गया, अब इसका राइट साइड हो गया, और ये इधर जब इसका फेस रहेगा तो ये क्या हो जाएगा, इसका लेफ्ट साइड हो जाएगा। तो अब मुझे क्या ध्यान रखना है इसमें से, मॉर्निंग और इवनिंग, ये दो चीज़ों का मुझे हमेशा ध्यान रखना है। मॉर्निंग पे होगा, इधर से किरणें आएंगी सूरज की, ठीक है, और यहाँ पे बंदा खड़ा रहेगा, यहाँ पे परछाई बनी, ये नॉर्थ और साउथ है, ये क्या लेफ्ट है, ये क्या है राइट है। वैसे ही वेस्ट पे क्या होगा, ये सूरज रहेगा, इधर से किरणें निकलेंगी, ठीक है, यहाँ पे कोई बंदा खड़ा रहेगा क्योंकि सनराइज़ होता है ईस्ट से, मॉर्निंग के लिए ये हो गया ईस्ट और इवनिंग के लिए ये हो गया वेस्ट, ठीक है। यहाँ पे कोई बंदा खड़ा है, उसकी परछाई बनी ऐसी, ये हो गया मेरा नॉर्थ और ये हो गया मेरा साउथ। इधर मेरा आ गया राइट, इधर मेरा आ गया लेफ्ट। बस इतना ही चीज़ें आपको ध्यान रखने की, नॉर्थ साउथ मॉर्निंग के समय लेफ्ट और राइट, और इवनिंग के समय नॉर्थ साउथ पे राइट और लेफ्ट, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन की तरफ। मैं आप लोगों को समझाऊंगी कि क्वेश्चन से हम इसे चुटकियों में कैसे सॉल्व करते हैं। तो पहला क्वेश्चन ये रहा आप लोगों के सामने, हिंदी और इंग्लिश दोनों पे ही क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है। जिस लैंग्वेज में आपको ईजी लगे आप वैसे पढ़िएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। इन अ मॉर्निंग, अब यहाँ पे पता चल गया मुझे इन अ मॉर्निंग लिखा है, मतलब ये किसका क्वेश्चन है, शैडो वाला क्वेश्चन है, ठीक है।
राम वॉक नाइन किलोमीटर, फिर वो मुड़ता है लेफ़्ट की तरफ, फिर चलता है वो चार किलोमीटर, फिर मुड़ता है वो लेफ़्ट की तरफ, फिर चलता है वो छः किलोमीटर, फिर मुड़ा वो राइट की तरफ, फिर चलता है वो दो किलोमीटर, ठीक है। उसके बाद उसकी शैडो उस तरफ पड़ती है। In which direction he is facing now. अब आप क्वेश्चन क्या पूछा है इसमें, अब आप देख सकते हैं कि in which direction he is facing now, उसका फेस किस तरफ है, ठीक है। तो अब मुझे यहाँ पे इन नंबर्स की ज़रूरत पड़ी क्या? नहीं पड़ी, क्योंकि मुझे तो सिर्फ फेस निकालना है, उसकी दूरी नहीं निकालनी, तो मुझे इन सब चीज़ों से मतलब है क्या? नहीं। तो Shadow wale question में आप जब भी देखेंगे कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, सिर्फ उसका फेस पूछ रहा है, तो मुझे इतना राम वॉक्ड से लेकर मुझे वॉक्ड टू किलोमीटर तक का कुछ मतलब नहीं है, मेरे लिए क्वेश्चन में फालतू दिया हुआ है, ठीक है। मेरे लिए इन क्वेश्चन में ये फालतू दिया हुआ है, मुझे इन सब क्वेश्चन लिखे हुए नंबर से मतलब है ही नहीं। मुझे क्या करना है, देख लिया मैंने मॉर्निंग बोल रहा है, तो अब मैं अपने दिमाग में बना लूँगी मॉर्निंग में ये सन रहा, यहाँ से किरणें गई, यहाँ पे कोई बंदा खड़ा, ये परछाई बनी, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया लेफ्ट, ये हो गया राइट, इतना मैंने दिमाग में बना लिया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, क्या पूछा है, at that time his shadow to the right of him. Shadow कहाँ बन रही है, राइट में बन रही है, मुझे राइट मिल गया, शैडो कहाँ बनी, राइट में बनी, तो उसका फेस किधर हो जाएगा, साउथ पे, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, आप देख सकते हैं सिर्फ इस डायग्राम से ही हमने क्या निकाल लिया, मुझे पता चला राइट पे है, शैडो कहाँ बन रही है, राइट पे बन रही है, ठीक है। शैडो कहाँ बन रही है, राइट पे बन रही है, मतलब फेस किधर है, साउथ पे, ठीक है। आई होप सो कि ये ट्रिक आप लोगों को पसंद आई होगी और इससे आप बहुत ही जल्दी एग्जाम में क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। Shadow wale question से हमेशा वन मार्क्स का पूछा जाता है, वो भी हमेशा प्री एग्जाम में। अगर मैं बैंकिंग की बात करूँ तो पीओ और क्लर्क दोनों के में पूछा जाता है, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, साउथ, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब क्या लिखा है, एट सनराइज। सनराइज मतलब भी क्या हो गया, मॉर्निंग, ठीक है। यहाँ पे भी मॉर्निंग की बात हो रही है। फिर बोल रहा है कि Shyam walked four kilometre then turn right and walk three kilometre, again turn right and walk four kilometre. At that time his shadow exactly to the left of him, so in which direction he is facing now. अब मुझे क्या पूछ रहा है कि ही इज़ फेसिंग नाउ, उसका फेस पूछ रहा है फिर से, तो मुझे इन सारे नंबर्स की ज़रूरत है क्या, ज़रूरत नहीं है। क्यों ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मुझे सिर्फ फेस पूछ रहा है, ठीक है। और क्या बोला, सनराइज़ मतलब मॉर्निंग। फिर से मैं बना लूँगी कि सूर्य है तो किरण इधर से आएंगी, मतलब यहाँ पे बंदा खड़ा है, ये परछाई हो गई, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया, ठीक है। इतनी बातें मैंने समझ ली। अब क्या बोल रहा है, एग्जैक्टली शैडो क्या बन रही है, एग्जैक्टली लेफ्ट पे बन रही है, ठीक है। कहाँ बन रही है, लेफ्ट पे बन रही है, तो उसका फेस किस तरफ हो जाएगा, नॉर्थ की तरफ। आप देख सकते हैं, मुझे जैसे मैंने देख लिया शैडो लेफ्ट पे है, मतलब क्या आ गया आंसर मेरा, नॉर्थ आ गया। तो डायरेक्ट मैं देख के आंसर क्या कर दूंगी मेरा, नॉर्थ, ठीक है। ये क्वेश्चन आया समझ में। अब हम चलते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। आई होप सो कि इतना आप लोगों को क्लियर होगा और अब जब भी एग्जाम में इस तरीके का क्वेश्चन आएगा आप बिना किसी डाउट के बहुत ही ईजिली सॉल्व कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ। क्या बोल रहा है, एट सनसेट। अब यहाँ पे सनसेट लिख दिया, मतलब किसकी बात हो गई, इवनिंग की बात हो गई, ठीक है। और क्या बोल रहा है, जूही एंड पायल। अब अभी तक हमने पढ़ा था सिर्फ एक ही बंदे का, पहले में राम का, दूसरे में श्याम का। अब तीसरे में क्या आ गए, ये दो एक साथ आ गए, मतलब जूही और पायल दो लोग आ गए, ठीक है। दो लोग आ गए मतलब दो लोगों की बात हो रही है। अब क्या बोल रहा है, Juhi and Payal were talking to each other. ये जूही है मान लो, ये पायल है, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे से बातें कर रही हैं, ठीक है। और कैसे बातें कर रही, फेस टू फेस, मतलब जूही देख रही है पायल की तरफ और पायल देख रही है जूही की तरफ, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, if shadow of Payal, Payal की शैडो क्या है, एग्जैक्टली राइट पे है जूही के, ठीक है। तो मुझे ये दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, एक में पूछा गया है in which direction was Payal facing और दूसरे में पूछा गया है in which direction was Juhi facing. पहले क्वेश्चन में पायल का फेस पूछा गया, दूसरे क्वेश्चन में जूही का फेस पूछा गया। तो अब मैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करूँगी, फिर से मैं देख लूँगी सनसेट है मतलब सूर्य यहाँ पे है, तो परछाई किरण निकली यहाँ से, बंदा यहाँ पे खड़ा है, परछाई बन गई ऐसी, ये है नॉर्थ, ये है साउथ, ये है राइट, ये है लेफ्ट, ठीक है, ये क्या है लेफ्ट। इधर से पता चल गया ये राइट है, है ना। तो अगला क्या हो जाएगा मेरा, लेफ्ट हो जाएगा। अब मैं कैसे बताऊंगी, क्या बोल रहा है, शैडो क्या है, शैडो किसकी शैडो, पायल की शैडो किसके राइट पे बन रही है, जूही के राइट पे। तो अब मैं पायल लूँगी कि जूही लूँगी, ये मैं कैसे देखूँगी, मुझे पायल और जूही से मतलब नहीं है, कुछ भी दिया रहे मुझे उससे मतलब ही नहीं है। मुझे मतलब किस बात से है, किस साइड पे बन रही है शैडो, शैडो बन रही है राइट पे कि शैडो बन रही है लेफ्ट पे। फिर जिसके साइड पे लिखा रहेगा उसी मैं ले लूँगी। अगर जूही की साइड पे शैडो बन रही है तो मैं जूही का लूँगी, अगर पायल की साइड पे शैडो बन रही है तो मैं पायल का लूँगी। मुझे नाम से मतलब नहीं है, मुझे देखना है राइट और लेफ्ट को, ठीक है। तो यहाँ पे किसके राइट लेफ्ट पे बन रही है, यहाँ पे बन रही है if shadow of Payal was exactly to the right of Juhi, मतलब जूही के राइट पे बन रही है, तो राइट पे बन रही है और किसके राइट पे है, तो जूही के। तो जूही का फेस किधर आ गया, नॉर्थ पे। और जब जूही और पायल एक दूसरे की तरफ देख रहे हैं तो जब ये नॉर्थ पे देख रही है, ये नॉर्थ पे देख, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ठीक है। तो ये देख रही नॉर्थ पे है, मतलब जूही किस तरफ पे खड़ी है, यहाँ पे खड़ी होके वो नॉर्थ को देख रही है। तो पायल किसे देखेगी, इसे देखेगी, मतलब किस तरफ देख रही है पायल, पायल की साइड देख रही है साउथ की तरफ, ठीक है। कैसे पता चला? ये सनसेट है, इधर से इसकी किरणें निकली, ये कोई बंदा खड़ा है जूही पायल, यहाँ पे इसकी परछाई बन गई, ये नॉर्थ, ये साउथ, ये राइट, ये लेफ्ट बन रहा है। राइट पे शैडो किसके राइट पे बन रहा है? जूही के राइट पे, तो जूही का फेस आ गया नॉर्थ पे, तो इस साइड कौन आएगा? दोनों एक दूसरे की तरफ देख के बात कर रहे हैं, तो पायल का फेस किधर आ जाएगा? साउथ की तरफ। क्या पता चला? जूही का फेस आया मेरा नॉर्थ की तरफ और पायल का फेस आया मेरा साउथ की तरफ, ठीक है। ये बातें मुझे क्लियर हो गई। तो आप देख सकते हैं कि बिना क्वेश्चन को हम लोग इतना डिटेल में डिस्कस किया, हम सिर्फ और सिर्फ, मैंने तो अभी यहाँ आप लोग को बताया है इसलिए मुझे टाइम लग गया, समझाया है इसलिए, वरना हम देखते इधर मॉर्निंग आया, बंदा खड़ा, परछाई बनी, लेफ्ट आ गया, राइट आ गया, नॉर्थ आ गया, साउथ आ गया। लेफ्ट पे परछाई बनी तो नॉर्थ आंसर, राइट पे परछाई बनी तो साउथ आंसर, सीधे सीधे, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि इस ट्रिक के साथ आप कितनी आसानी से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पा रहे हैं, ठीक है। तो आज हमारा यहाँ पे डायरेक्शन और डिस्टेंस वाला चैप्टर कंप्लीट होता है। इस मैंने आप लोगों को जो बताया है इस चैप्टर से सिर्फ इतने ही क्वेश्चन बनेंगे, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं बनेंगे, ठीक है। तो आज हम यहाँ पे वीडियो को एंड अप करते हैं और कल हम स्टार्ट करेंगे अपना नया चैप्टर जिसका नाम है ऑर्डर एंड रैंकिंग, ठीक है, उसे हम स्टार्ट करेंगे। तो चलिए वीडियो को एंड अप करते हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग को ये सेशन ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिएगा और मैक्सिमम शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं, मतलब सेशन को एंड अप करते हैं। तो till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.